वैशाली के भगवानपूर में लोजपा कार्याले का उठगातन करने के बाद सभा को संबोधित करते हुए विधायक राजकुमार साह ने कहा कि उनके विधायक बनने के बाद लाल गंज विधान सभा छिक्र के कार्यालेओं में लूट खसूट और रिस्वत खोरी पर लगाम लगा है उन्होंने कहा कि बीजेपी प्रत्यासी को लोग वहां लाल गंज विधान सभा में पहचानते तक नहीं है बतादे कि विधायक राजकुमार साह ने बीजेपी प्रत्यासी पर हमला बोलते वे कहा कि बीजेपी प्रत्यासी को लोग वहां पहचानते ही नहीं है थो प्वाले उन्होंने बातिस से इस्तिफा दे दिया अब वही इस्तिफा ने दिये। उनके साथे जितने भी। जीला के बदाधिकारी थे फी जेपी के उन लोगुं ते उन लोग भी इस्तिफा दे दिये।